Hey guys, welcome back. मैं हूं राहुल और आप देख रहे हैं car nation. इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं 24 upcoming cars in 2024 के बारे में, जिसमें से 12 कार्स तो मैंने कवर कर भी रखे हैं पिछले वीडियो में, जो कि आपने देखा भी होगा। तो बाकी के 12 कार्स को इस वीडियो में कवर करते हैं। तो 2024 में 13th car launch हो सकता है महिंद्रा बोलेरो नियो प्लस का अप्रैल में। ये बोलेरो नियो का ही लॉन्ग वर्जन रहेगा, जिसमें आपको 9% की सीटिंग कैपेसिटी मिलेगी। बाकी लुक्स और इंटीरियर में कोई ज्यादा बड़ा डिफरेंस नहीं रहेगा और इंजन मिलेगा 2.2 लीटर डीजल इंजन एंड इसकी एक्सपेक्टेड प्राइस स्टार्ट हो सकती है अराउंड 10 लाख रुपीज से। इसके बाद 2024 में 14th car launch हो सकता है चाइनीज ब्रांड MG brand के तरफ से ग्लॉस्टर फेसलिफ्ट का। फेसलिफ्ट अपडेट है तो इसमें आपको थोड़े डिफरेंट लुक्स मिलेंगे, रिफ्रेश्ड इंटीरियर मिलेगा, दो चार नए फीचर्स भी मिलेंगे विथ सेम इंजन ऑप्शन, जो कि है 2 litre turbo diesel engine and 2 litre twin turbo diesel engine. ये गाड़ी भी आपको अप्रैल में ही लॉन्च होते हुए दिख सकती है एंड लॉन्च के बाद इस गाड़ी का एक्सपेक्टेड प्राइस अराउंड 38 लाख रुपए से स्टार्ट हो सकता है। इसके बाद 15th launch Skoda superb का हो सकता है, जिसका ग्लोबल डेब्यूट भी हो चुका है। इसमें आपको fantastic looks, premium interior and बहुत सारे फीचर्स मिलेंगे। इसके बाद इंजन के भी आपको चार ऑप्शंस मिलेंगे। First 1.5 litre turbo petrol mild hybrid, second 2 litre turbo petrol, third 2 litre diesel engine and fourth 1.5 litre turbo petrol plug in hybrid. इस गाड़ी का लॉन्च हो सकता है जून में एंड लॉन्च के बाद इस गाड़ी की प्राइसिंग अराउंड 30 लाख रुपीज से स्टार्ट हो सकती है। इसके बाद 16th launch Kia EV9 का हो सकता है, जो कि kia मोटर्स की फ्लैगशिप SUV है और ये ग्लोबली सेल भी होती है। अब ये ग्लोबल प्रोडक्ट है तो इसके लुक्स काफी बढ़िया है, इंटीरियर में कंफर्ट स्पेस एंड लग्जरी की भी कोई कमी महसूस नहीं होगी। बाकी इसमें बैटरी पैक के दो ऑप्शन मिल सकते हैं। First 76.1 kilowatt per hour का battery pack and 99.8 kilowatt per hour का बैटरी पैक, जिसके मदद से ये गाड़ी इजीली 500 किलोमीटर का रेंज डिलीवर कर सकती है। बाकी ये गाड़ी आपको जून में ही लॉन्च होते हुए दिख सकती है एंड लॉन्च के बाद इसका expected price around 19 lakh rupees से स्टार्ट हो सकता है। इसके बाद 2024 में 17th launch 5 door Force Gurkha का हो सकता है। इसकी रोड टेस्टिंग काफी लंबे टाइम से चली आ रही है और अब तो ये गाड़ी प्रोडक्शन मॉडल के भी काफी क्लोज दिख रही है। और जहां तक बात करें इस कार को लेकर एक्सपेक्टेशंस की, तो ये एक रो SUV होने वाला है, जिसमें कुछ खास फीचर्स तो नहीं मिलेंगे बट ठीक ठाक परफॉर्मेंस मिल जाएगा, क्योंकि इस गाड़ी में आने वाला है 2.6 लीटर डीजल इंजन। बाकी ये गाड़ी आपको जून में लॉन्च होते हुए दिख सकती है एंड लॉन्च के बाद इसका expected price around 15 lakh rupees से स्टार्ट हो सकता है। इसके बाद 18th launch Hyundai Alcazar facelift का हो सकता है, क्योंकि 2024 के स्टार्टिंग में ही creta facelift का लॉन्च होने वाला है, तो मिड ईयर तक अल्केजर फेसलिफ्ट का भी आना कंफर्म है, just like Tata Harrier and Safari. Changes की बात करें तो इसमें आपको थोड़ी डिफरेंट लुक्स मिलेगी, फ्रेश केबिन मिलेगा एंड कुछ नए फीचर्स भी मिलेंगे। बाकी इंजन में कोई ज्यादा चेंज नहीं होने वाला, मतलब सेम इंजन रहेगा, 1.5 litre turbo TGDI petrol engine and second 1.5 litre CRDI diesel engine. बाकी ये गाड़ी भी आपको जून में ही लॉन्च होते हुए दिख सकती है एंड लॉन्च के बाद इस गाड़ी का एक्सपेक्टेड प्राइस स्टार्ट हो सकता है अराउंड 16.5 लाख रुपीज से। इसके बाद 2024 में 19th launch Tata Harrier EV का हो सकता है। इसके कॉन्सेप्ट मॉडल में गाड़ी का डिजाइन देख सकते हैं जो कि काफी सिमिलर है हैरियर फेसलिफ्ट से, तो इंटीरियर में भी कोई ज्यादा बड़ा डिफरेंस नहीं होने वाला, बस हैरियर EV में आपको हैरियर फेसलिफ्ट के कंपैरिजन में कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स मिलेंगे। परफॉर्मेंस की बात करें तो इस गाड़ी में आपको 500 किलोमीटर का रेंज मिल सकता है विथ गुड पावर। सबसे अच्छी बात तो यह है कि अब इसमें आपको ऑल व्हील ड्राइव सिस्टम भी मिलेगा। बाकी मिड ईयर जून से जुलाई तक ये गाड़ी आपको लॉन्च होते हुए दिख सकती है एंड लॉन्च के बाद इस गाड़ी का एक्सपेक्टेड प्राइस स्टार्ट हो सकता है अराउंड 22 लाख रुपीज से। इसके बाद 2024 में 20th car launch भी tata मोटर्स की तरफ से ही हो सकता है curvv पेट्रोल का। अप्रैल में ही curvv का इलेक्ट्रिक वर्जन लॉन्च होने वाला है, तो उसके कुछ महीने बाद ही इसका पेट्रोल वर्जन भी लॉन्च होगा, जिसमें लुक्स को लेकर कोई ज्यादा बड़ा चेंज नहीं रहेगा और ना ही फीचर्स को लेकर, बट बैटरी और मोटर के जगह पे 1.2 लीटर TGDI petrol engine मिलेगा, जो गाड़ी को 125 horse power and 225 Nm torque deliver कर सकती है। बाकी ये गाड़ी आपको जुलाई से अगस्त तक लॉन्च होते हुए दिख सकती है एंड लॉन्च के बाद इसका एक्सपेक्टेड प्राइस स्टार्ट हो सकता है अराउंड 15 लाख रुपीज से। इसके बाद 21st launch 5 door Mahindra Thar का हो सकता है। अब 5 door Thar 3 door Thar के कंपैरिजन में एक्सपेंसिव और प्रीमियम होने वाली है, इसका मतलब इसकी लुक्स और इंटीरियर थोड़ी डिफरेंट रहेगी, कुछ नए फीचर्स भी आएंगे और इंजन के दो ऑप्शन मिलेंगे। First 2.2 litre mHawk diesel engine and second 2 litre M Australian petrol engine. बाकी ये गाड़ी आपको अगस्त में लॉन्च होते हुए दिख सकती है एंड लॉन्च के बाद इस गाड़ी का एक्सपेक्टेड प्राइस स्टार्ट हो सकता है अराउंड 15 लाख रुपीज से। इसके बाद 2024 में 22nd launch Hyundai Creta EV का हो सकता है। इसकी लुक्स और इंटीरियर 2024 creta facelift से काफी सिमिलर रहेगी। बाकी इलेक्ट्रिक है तो रेगुलर क्रेटा के कंपैरिजन में कुछ ज्यादा फीचर्स आएंगे। और परफॉर्मेंस की बात करें तो इस गाड़ी में 45 किलोवाट पर आवर का बैटरी पैक मिल सकता है, जिससे ये गाड़ी इजीली 500 प्लस किलोमीटर्स का रेंज क्लेम करेगी। बाकी ये गाड़ी आपको सितंबर में लॉन्च होते हुए दिख सकती है एंड लॉन्च के बाद इस गाड़ी का expected price around 15 lakh rupees से स्टार्ट हो सकता है। इसके बाद 2024 में 23rd launch हो सकता है इंडिया की one of the most popular Maruti Suzuki Swift के नेक्स्ट जनरेशन का। अब इस गाड़ी में आपको all new exterior and ऑल न्यू इंटीरियर मिलेगा, कुछ नए फीचर्स भी आएंगे इसमें। और इतना ही नहीं, अब इस गाड़ी में आपको new 1.2 litre hybrid petrol engine भी मिलेगा जो ज़्यादा पावर डिलीवर करेगी और फ्यूल एफिशिएंट भी रहेगी। बाकी सेफ्टी को लेकर अभी कोई खास अपडेट नहीं है, अपग्रेड होगा या नहीं। बाकी ये गाड़ी आपको सितंबर में ही लॉन्च होते हुए दिख सकती है एंड लॉन्च के बाद इस गाड़ी का expected starting price around 6.5 lakh rupees के आसपास रहने वाला है। इसके बाद 2024 में 24th car launch हो सकता है न्यू hyundai Tucson facelift का। इसका ग्लोबल डेब्यूट भी हो चुका है जिसमें थोड़ी different looks, different interior and कुछ नए फीचर्स भी हैं। बाकी इंजन तो वही है, first 2 litre petrol engine and second 2 litre diesel engine. ये गाड़ी आपको 2024 के एंड नवंबर में लॉन्च होते हुए दिख सकती है एंड लॉन्च के बाद इस गाड़ी का एक्सपेक्टेड स्टार्टिंग प्राइस हो सकता है अराउंड 29 लाख रुपीस। तो भाई ये रहे 2024 के टॉप 24 upcoming cars. इनमें से किस गाड़ी का इंतजार आपको सबसे ज्यादा है कमेंट में लिखकर जरूर बताएं। बाकी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर सकते हैं। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching.